हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel technical with SAS में। दोस्तों हम आप लोगों को आप लोगों को जो है डेली सुबह आठ बजे जो है CITS entrance exam 2023 से रिलेटेड जो है ट्रेड थ्योरी के एमसीक्यू प्रोवाइड कर रहे हैं फिटर टर्नर मशीनिस्ट वालों के लिए। तो दोस्तों आज हाजिर है हम एक और नए से शानदार से क्लास के साथ एमसीक्यू की, जो कि welding के ऊपर होने वाली है। इससे पहले दोस्तों हमने जो है welding के दो तीन क्लास देखे हैं एमसीक्यू के, जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लासेस थी। भैया जो लोग नए नए लोग आज इस इस, आज इस वीडियो के माध्यम से जुड़ रहे हैं अपने इस यूट्यूब चैनल से, वो जा करके उन वीडियो को जरूर देख लेंगे। और आज की भी वीडियो दोस्तों बहुत ही शानदार होने वाली है और बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को जो है इसमें हमने रखा है, जो कि किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में और CITS entrance exam में बार बार पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के सेशन को शुरू करते हैं बिना किसी डिले के। तो दोस्तों यही कहेंगे, जो लोग नए जुड़ रहे हैं भैया प्लीज़ अपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और वीडियो को जो है आखिरी तक वॉच करेंगे, तभी उनको जो है सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी। और दोस्तों cits से जुड़ी हुई किसी भी जानकारी के लिए या फिर cits entrance की फुल प्रिपरेशन के लिए जो है आप अपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको सात बजे जो है रीजनिंग की, आठ बजे मैथ की क्लास और सुबह आठ बजे जो है थ्योरी की जो है एमसीक्यू क्लास आप लोग को मिल रही है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कौन सा दोष उच्च धारा के कारण होता है? तो कौन सा दोष उच्च धारा के उच्च धारा के कारण होता है दोस्तों? Overlap, undercut, blow hole, slag inclusion. तो दोस्तों जो उच्च धारा के कारण दोष हो, दोष होता है दोस्तों आपको उसे बोलते हैं अंडरकट। तो निम्न में से जो दोष उच्च उच्च जो है धारा के कारण होता है उसे अंडरकट कहते हैं। राइट आंसर बी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। मध्यम कार्बन इस्पात प्लेट की welding के लिए उत्तम तापक्रम क्या होगा? तो जो आपका मीडियम कार्बन स्टील होता है या फिर मध्यम कार्बन इस्पात होता है, प्लेट होती है, उसकी welding के लिए जो है उत्तम तापक्रम क्या होगा? नब्बे से एक सौ दस, सौ से तीन सौ, तीन सौ से छः सौ और सात सौ से आठ सौ डिग्री सेंटीग्रेड। तो जो है इसके लिए जो है उत्तम तापक्रम तापक्रम होता है दोस्तों सौ सौ डिग्री सेंटीग्रेड से तीन सौ डिग्री सेंटीग्रेड। तो आपका राइट आंसर बी हो जाएगा दोस्तों। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। उत्पादित एसिटिलीन की शुद्धता जांचने के लिए फिल्टर पेपर को किस घोल में सोखा जाता है? तो बताइए किस घोल में सोखा जाता है? कॉपर सल्फेट के, कास्टिक सोडा के, सिल्वर नाइट्रेट, सोडियम नाइट्रेट। तो जो उत्पादित एसिटिलीन की शुद्धता जांचने के लिए जो फिल्टर पेपर होता है दोस्तों उसे हम लोग सिल्वर नाइट्रेट के घोल में घोलते हैं या फिर उसको सोखते हैं या फिर सोखा जाता है उसको। तो राइट आंसर सी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिना पूर्व ताप, तापन के यदि ढलवा लोहे को वेल्ड किया जाए तो क्या होगा? तो बिना पूर्व तापन के मतलब प्री हीटिंग के अगर जो है ढलवा लोहा कास्ट आयरन को वेल्ड किया जाए तो क्या होगा? ब्लो होल होंगे, ओवरलैप होगा, क्रैंक होंगे, पोरासिटी होगी। तो दोस्तों आपके जो है क्रैंक हो जाएंगे। क्या क्रैक, क्रैंक नहीं क्रैक दोस्तों, क्रैक हो जाएगा अगर बिना प्री हीट के ढलवा लोहे को वेल्ड किया जाता है। तो राइट आंसर सी हो जाएगा, क्रैंक। क्रैंक दिया गया लेकिन दोस्तों क्रैक होता है।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। फ्लेम का सबसे गर्म भाग होता है, फ्लेम का सबसे गर्म भाग क्या होता है? भीतरी भाग, मध्यम भाग, बाहरी भाग, उपरोक्त में से सभी। तो जो आपका फ्लेम का सबसे गर्म भाग होता है वो दोस्त, वो दोस्तों होता है भीतरी भाग। क्या? भीतरी भाग। फ्लेम में आपके तीन भाग होते हैं, भीतरी, इनर, इनर जिसे बोलते हैं इनर कोर, आउटर कोर और मीडियम, मतलब मध्य का कोण को मीडिया, मीडिय, मीडियर ऐसे क्या बोलते हैं उसको, मीडियम, मीडियम कोर बोलते हैं या फिर मध्यम कोर, कोर जो है उसे बोलते हैं। तो आपका राइट आंसर जो है दोस्तों ए हो जाएगा। फ्लेम का सबसे गर्म भाग होता है आपका भीतरी भाग, राइट आंसर ए हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। निम्न में से कौन सा welding, welding टूल है? तो welding टूल कौन सा है? Chipping hammer, electrode holder, helmet, उपरोक्त सभी। तो चिपिंग हैमर द्वारा स्लैग को हटाते हैं, इलेक्ट्रोड होल्डर द्वारा इलेक्ट्रोड को होल्ड करते हैं और हेलमेट द्वारा अपने फेस को सील्ड करते हैं या फिर हेड को। तो आपका राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा, क्योंकि तीनों ऑप्शन आपके welding टूल हैं, तो राइट आंसर डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। Welding बूथ की दीवारों का रंग डैश डैश होता है ताकि आर्क रेडियन का वेल्डर पर कुप्रभाव न पड़े। तो जो है आपका welding से जो रेडिएशन होता है उसका जो है वेल्डर पर कुप्रभाव न पड़े, इसलिए welding की दीवारों का रंग क्या होता है? नीला, लाल, काला, पीला। तो आपका क्या होता है? काला। राइट आंसर क्या हो जाएगा? काला रंग होता है आपके जो है welding बूथ की दीवारों का। काला रंग जो होता है आपके किसी भी प्रकाश को बहुत ज़्यादा अवशोषित करता है, इसलिए जो है welding दीवार का रंग काला होता है दोस्तों, ताकि जो है रेडिएशन हो तो जो वेल्डर हो उसके ऊपर कुप्रभाव उस रेडिएशन का ना पड़े। तो राइट आंसर सी हो जाएगा, ब्लैक। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। रिवर्स पो-, रिवर्स पोलैरिटी का प्रयोग निम्न में से किसके लिए किया जाता है? तो दो तरह की पोलैरिटी होती है, रिवर्स और जो है आपकी होती है जो है आपका एक होता है रिवर्स पोलैरिटी और एक होता है दोस्तों आपका स्ट्रेट पोलैरिटी। यहाँ पर नीचे है उससे रिलेटेड क्वेश्चन। तो रिवर्स पोलैरिटी जो है दोस्तों उसका प्रयोग किसके लिए किया जाता है? पतले वर्क पीसों की welding के लिए, मोटे जाबों की welding के लिए, किसी भी प्रकार की welding के लिए, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आपका जो रिवर्स पोलैरिटी का उपयोग किया जाता है दोस्तों पतले जाबों, जाबों या फिर पतले वर्क पीस की welding के लिए किया जाता है। तो आपका राइट आंसर ए हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। स्ट्रेट पोलैरिटी का प्रयोग किया जाता है, तो स्ट्रेट पोलैरिटी का प्रयोग कहाँ किया जाएगा? पतले जाबों को welding के लिए, किसी भी प्रकार की welding के लिए, मोटे जाबों की welding के लिए, उपरोक्त में से सभी। तो जो आपका स्ट्रेट पोलैरिटी का उपयोग किया जाता है दोस्तों वो, वो जो होता है आपका मोटे जाबों की welding के लिए किया जाता है। तो राइट आंसर सी हो जाएगा। आपका जो है रिवर्स पोलैरिटी जो होता है पतले पतले जाब के लिए जो होता है welding के लिए, और स्ट्रेट पोलैरिटी मोटे जाबों के लिए जो है होता है। तो राइट आंसर सी हो जाएगा। इसको याद कर लीजिए दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्ट्रेट पोलैरिटी रिवर्स पोलैरिटी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों कि लेफ्ट वर्ड welding में जोड़ डैश डैश की तरफ welding करते हुए बनाया जाता है। तो जो लेफ्ट वर्ड welding होती है उसमें जोड़ जो है किस तरह की welding करते हुए बनाया जाता है? बाएं से दाएं, दाएं से बाएं, दाएं तथा बाएं दोनों तरफ से, उपरोक्त सभी। तो दोस्तों जो लेफ्ट वर्ड welding होता है उसमें जोड़ जो होता है वो दाएं से बाएं बनाया जाता है। तो राइट आंसर बी हो जाएगा। जोड़ कैसे बनाया जाएगा? दाएं से बाएं। अगर आपका लेफ्ट वर्ड welding है तो जो है इलेक्ट्रोड हमारा जो होल्डर होगा, हम welding करते समय उसे टूवर्ड्स लेफ्ट ले जाएंगे, मतलब बाएं की दिशा की तरफ। तो बाएं की दिशा की तरफ ले जाएंगे तो दाहिनी तरफ से शुरू होगा, बाएं तरफ जाएगा। और एक होता है दोस्तों राइट वर्ड welding, तो उसमें जो है इलेक्ट्रोड या फिर welding टार्च को हम जो है कहाँ से ले जाएंगे? बाएं से दाएं। तो ये हमारा क्या होता है? राइट वर्ड welding है। ये हमारा क्या है? Left word welding. Left word welding में बाईं तरफ ले जाते हैं तो दाएं से बाएं, आपका राइट आंसर बी हो जाएगा। और बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों।
पूरक छड़ का गलनांक बेस धातु से डैश डैश होना चाहिए। तो जो फिलर मेटल होता है, पूरक छड़ को क्या बोले अंग्रेजी में, फिलर मेटल का गलनांक जो होता है बेस धातु, मतलब कि जो आपका जिसमें ज्वाइंट करना होगा, जो आपका वर्कपीस होगा, उससे क्या होता है, कम होता है, ज़्यादा होता है, बराबर होता है, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो आपका इलेक्ट मतलब फिलर राड होती है या पूरक छड़ होती है, उसका गलनांक हमेशा जो बेस धातु से कम होता है। तो राइट आंसर ए हो जाएगा दोस्तों। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से उस ब्लो पाइप का नाम क्या है जो हाई प्रेशर Welding में प्रयुक्त होती है? तो हाई प्रेशर Welding में कौन सी जो है ब्लो पाइप प्रयुक्त होती है? High pressure blow pipe, low pressure blow pipe, automatic blow blow pipe, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आप ना आप जो है ऑप्शन से ही जान जाएंगे हाई प्रेशर ब्लो पाइप जो है, हाई प्रेशर ब्लो पाइप का जो है उपयोग हम लोग जो है हाई प्रेशर Welding में करते हैं। तो राइट आंसर ए हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Welding नोजल नंबरों में मिलती है क्रमशः डैश डैश होते हैं। तो जो Welding नोजल होती है कितने नंबरों में मिलती है? जीरो से सत्तर, दो से अस्सी, जीरो से नब्बे, एक से नब्बे। तो जो आपका Welding नोजल होता है दोस्तों एक से नब्बे नंबर मिलता है, तो आपका राइट आंसर डी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। ऑक्सी एसिटिलीन टार्च में उस भाग का नाम डैश डैश है जो बैक फायर से बचाता है। तो बैक फायर से क्या बचाता है? Non return valve, nipple, blow pipe, hose protector. तो ऑक्सी एसिटिलीन टार्च में जो होता है हौज प्रोटेक्टर जो होता है दोस्तों वो आपको बैक फायर से बचाता है। तो राइट आंसर डी हो जाएगा, हौज प्रोटेक्टर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। ऑक्सी एसिटिलीन गैस फ्लेम का तापमान होता है। तो ऑक्सी एसिटिलीन गैस Welding में जो फ्लेम पैदा होती है उसका तापमान क्या होगा? दो हज़ार से बाईस सौ डिग्री सेंटीग्रेड, इक्कीस सौ से पच्चीस सौ डिग्री सेंटीग्रेड, इकतीस सौ से तैंतीस सौ डिग्री सेंटीग्रेड, तीन हज़ार से चौंतीस सौ डिग्री सेंटीग्रेड। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सी, इकतीस सौ से तैंतीस सौ degree centigrade oxyacetylene gas flame का तापमान होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। ज्वलनशील गैसों के आधार पर कटिंग टार्च निम्न में से कितने प्रकार की होती है? तो जो कटिंग टार्च होती है ज्वलनशील गैसों के आधार पर कितने प्रकार की होती है? तो आपकी चार प्रकार की होती है। तो राइट आंसर आपका बी हो जाएगा दोस्तों। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्वलनशील गैसों के आधार पर निम्न में से कौन सा कटिंग टार्च का प्रकार है? Oxyacetylene cutting torch, oxymethane cutting torch, oxy hydrogen cutting torch, उपरोक्त सभी। दोस्तों बात करें ये तीनों होती हैं तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। ज्वलनशील गैसों के आधार पर जो है ये तीनों जो है कटिंग टार्च का प्रकार होता है, तो आपका उपरोक्त सभी हो जाएगा, राइट आंसर डी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। निम्न में से कौन सा कटिंग टार्च का भाग नहीं है? तो कटिंग टार्च का भाग कौन सा नहीं है? एसिटिलीन वाल्व, निष्क्रिय मिक्स्ड चैम्बर, नोजल या टिप, अर्थ क्लैंप। दोस्तों अर्थ क्लैंप जो होता है आपके सर्किट को पूरा करने के लिए दिया जाता है, तो आपका राइट आंसर सी हो जाएगा। आ, जो है कटिंग टार्च का भाग जो है अर्थ क्लैंप नहीं होता, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कटिंग नोजल में निम्न में से कितने छिद्र होते हैं? कटिंग नोजल में कितने छिद्र होते हैं? तीन, आठ, सात, नौ। तो कटिंग नोजल में दोस्तों आपके सात छिद्र होते हैं, तो आपका राइट आंसर सी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। कटिंग टार्च की बॉडी निम्न में से किस धातु की बनी होती है? तो कटिंग टार्च की बॉडी किस धातु की बनी होती है? कॉपर की, ब्रास की, हीलियम की, एल्यूमिनियम की। तो जो आपकी कटिंग टार्च की बॉडी होती है दोस्तों वो ब्रास की बनी होती है, तो राइट आंसर बी हो जाएगा दोस्तों। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनियमित गैस कटिंग के लिए निम्न में से किस मशीन का प्रयोग किया जाता है? तो अनियमित गैस कटिंग के लिए जो है जिस मशीन का प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहेंगे? Straight line cutting machine, profile cutting machine, pipe cutting machine, Small circle cutting machine. तो जो अनियमित गैस कटिंग के लिए जो है हम प्रयोग करते हैं मशीन का, उसे कहते हैं प्रोफाइल कटिंग मशीन। आपका राइट आंसर बी हो जाएगा दोस्तों। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। कटिंग नोजल के मध्य में बने होल का निम्न में से क्या कार्य होता है? तो कटिंग नोजल में बने होल का क्या कार्य होता है? एसिटिलीन सप्लाई करना, ऑक्सीजन सप्लाई करना, सीओ टू गैस सप्लाई करना, मीथेन गैस का क्या है next question, next option methane gas का सप्लाई करना। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑक्सीजन सप्लाई करना। कटिंग नोजल के मध्य में बने होल का जो कार्य होता है दोस्तों वो होता है ऑक्सीजन को सप्लाई करना। राइट आंसर बी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। साधारण गैस कटिंग द्वारा कास्ट आयरन को काटना कठिन होता है, क्यों कठिन होता है बताइए? साधारण गैस कटिंग द्वारा या सिलिकॉन ऑक्साइड बनाता है, या कठोर होता है, या मशीनेबल होता है। तो आपका राइट आंसर दोस्तों या फोर्ज नहीं किया जा सकता है। आपका चार ऑप्शन क्या है दोस्तों? साधारण गैस कटिंग द्वारा कास्ट आयरन को क्यों नहीं काटा जा सकता, काटना कठिन होता है? तो दोस्तों या सिलिकॉन ऑक्साइड बनाता है। तो राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा, या सिलिकॉन ऑक्साइड बनाता है, इसीलिए जो है गैस कटिंग द्वारा आपका जो है कास्ट आयरन को काटना जो है कठिन होता है। तो राइट आंसर ए हो जाएगा, या सिलिकॉन ऑक्साइड बनाता है। तो दोस्तों ये रहा आज का आखिरी क्वेश्चन। तो आशा करते हैं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो जो लोग दोस्तों नए जुड़ रहे हैं चैनल से, अपने चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे cits से जुड़ी हुई छोटी छोटी जानकारी के लिए, और प्रिपरेशन उनकी फुल कराई जा रही है। तो दोस्तों चलिए अब मिलेंगे जो है कल की क्लास में दोस्तों। शाम, शाम को जो है दोस्तों आपको बताया है रीजनिंग क्लास होती है सात बजे, आठ बजे मैथ की होती है, और सुबह डेली आठ बजे आपके थ्रेड थ्योरी के एमसीक्यू प्रोवाइड किए जाते हैं। तो दोस्तों अब वीडियो को यहीं एंड करते हैं दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।